Hello guys, welcome to in this channel. जैसे कि आपको पता होगा, अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव 2020 संपन्न हो चुका है और वहां नए राष्ट्रपति के रूप में जो बाइडन शपथ लेंगे। और यह टॉपिक आपके जितने भी कंपटीशन एग्जाम है उसमें वर्ल्ड करंट अफेयर के पार्ट से दो नंबर के लिए इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत ही अधिक है। सो गाइस, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इस वीडियो में हम इस टॉपिक से क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में, वो सभी क्वेश्चन लेकर आए हैं। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए, अमेरिका के नए राष्ट्रपति जो बाइडेन किस पार्टी से हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अमेरिका के नए राष्ट्रपति जो बाइडेन किस पार्टी से हैं? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, डेमोक्रेटिक पार्टी से है। किस पार्टी से है? डेमोक्रेटिक पार्टी से। ओके गाइस, डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो बाइडेन ने अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में रिपब्लिकन उम्मीदवार, रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप को हरा दिया है। ट्रंप की हार के साथ बाइडेन के लिए व्हाइट हाउस का रास्ता साफ हो गया है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, जो बाइडेन अमेरिका के किस नंबर के राष्ट्रपति होंगे? किस नंबर के राष्ट्रपति होंगे? इसका आंसर हो जाएगा option third three forty six. Okay, Joe Biden अब अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति होंगे। इनसे पहले डोनाल्ड ट्रंप 45 नंबर के राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, अमेरिका के नए एवं प्रथम महिला उपराष्ट्रपति 2020 के पद कौन संभालेंगे? इंपॉर्टेंट है, क्या बोला गया है? अमेरिका के नए एवं प्रथम महिला उपराष्ट्रपति के पद कौन संभालेंगे? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, कमला हैरिस। नाम याद रखेंगे, कमला हैरिस। कमला हैरिस अब उपराष्ट्रपति बनेंगी। कमला इस पद पर पहुंचने वाली पहली महिला होंगी। इस पद पर काबिज होने वाली वे पहली साउथ एशियन और अश्वेत हैं, यह भी याद रखेंगे। यह भारतीय मूल से संबंधित है। कमला हैरिस ने साल 2017 में कैलिफोर्निया से संयुक्त राज्य सीनेटर के रूप में शपथ ली थी। नाम याद रखेंगे, कमला हैरिस। ओके, प्रथम महिला उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट में आते हैं, अमेरिका के नए उपराष्ट्रपति कमला हैरिस का संबंध भारत के किस राज्य से है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नए उपराष्ट्रपति कमला हैरिस का संबंध भारत के किस राज्य से है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, तमिलनाडु राज्य से है। किस राज्य से है? तमिलनाडु राज्य से। इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए, कमला हैरिस की माँ भारतीय थी और पिता उनके जमैका मूल के थे। माँ का नाम श्यामला गोपालन हैरिस था। तमिलनाडु में कमला हैरिस की पुश्तैनी गांव है। चेन्नई से लगभग 350 किलोमीटर दूर इस गांव में हैरिस के नाना पीवी गोपालन रहते हैं। इस कारण इनका संबंध तमिलनाडु से है, यह याद रखेंगे। नेक्स्ट में आते हैं, जो बाइडेन किस राष्ट्रपति के शासनकाल में दो बार उपराष्ट्रपति रहे? क्या बोला गया है? जो बाइडेन किस राष्ट्रपति के शासनकाल में दो बार उपराष्ट्रपति रहे? किसके शासनकाल में दो बार उपराष्ट्रपति रहे? इसका आंसर हो जाएगा option two, Barack Obama. Okay guys, Joe Biden दो बार तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा के कार्यकाल में राष्ट्र उपराष्ट्रपति के पद पर रहे।
नेक्स्ट में आते हैं, अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में बहुमत के लिए कितने इलेक्टोरल वोटों की आवश्यकता होती है? क्या बोला गया है? अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में बहुमत के लिए कितने इलेक्टोरल वोटों की आवश्यकता होती है? इसका आंसर हो जाएगा जाएगा ऑप्शन टू 270। कितने इलेक्टोरल वोटों की आवश्यकता होती है? 270। ओके, अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में बहुमत इलेक्टोरल वोटों की संख्या 270 है। जो बाइडन को 290 इलेक्टोरल से भी अधिक वोट प्राप्त हो चुके हैं, वहीं ट्रंप दो सौ चौदह तक ही सीमित है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, अमेरिकी राष्ट्रपति के इतिहास में सबसे अधिक उम्र के राष्ट्रपति कौन होंगे? क्या बोला गया है? अमेरिकी राष्ट्रपति के इतिहास में सबसे अधिक उम्र के राष्ट्रपति कौन होंगे? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट जो बाइडेन। कौन होंगे? Joe Biden. ओके, 20 नवंबर 1942 को जन्मे जो बाइडेन 78 वर्ष के उम्र में राष्ट्रपति पद की शपथ लेंगे। वह अमेरिका के इतिहास के सबसे उम्रदराज राष्ट्रपति होंगे। जो बाइडेन ने डेलावेयर में सबसे पहले 1972 में सीनेटर चुने गए और उन्होंने छह बार इस पद पर कब्जा जमाया। 29 वर्ष की आयु में सीनेटर बनने वाले सबसे कम उम्र के भी थे जो बाइडेन, यह भी याद रखेंगे। सो गाइस, इस वीडियो में इतने ही Important Questions हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.